Praise the Lord प्रमिश्य की नाम की महिमा होवे प्रमिश्य की नाम महिमा होग शाल भी टूर नाम महिमा होग शाल भी टूर आप बाइबलस ओन्स अगें टू एक्सिदस चेप्टर त्री और रीद वस्स नाइटीन और ट्वेटी एक बार हमारे धर्म शास्तर को खोलते हुए निर्गमन की किताब तीसरा अध्याए बचन उन्नीस और बीस पढ़ेंगे मैं जानता हूँ कि मिस्र का राजा तुमको जाने ना देगा बन बड़े बल से तबाई जाने पर भी जाने ना देगा इसलिए में हाथ बड़ा कर उन सब अश्चर्य कर्मों से जो मिस्र के बीच करूंगा उस देश को मारूंगा और उसके पश्चात वहत्तम को जाने देगा बड़े बलाए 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 पर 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 लिए पर देगा we have been considering the journey of the children of Israel from their land of slavery to their homeland which God had reserved for them इसलिए के यातरा के विश्य में इन दुनों में हम लोग देख रहे थे कि किस पकार गुलामी की अवस्ता से उलोग चूट करके अपने सुदेश में वे लोग वापस जाकर के पहुंसते हैं we are also traveling in every moment of time we are also traveling in a journey of life हमारे जीवन के भी हर पल, हर घड़ी, एक यातरा हम लोग कर रहे हैं और आमारे जीवन के भी हर पल, हर मुटत आमी अटा जातरा कोरी आसू it is a journey from this world to heaven और ये यातरा इस जगत से सर्गराज की और जाने की यातरा है और ये जातरा आमारे जगदर प्रा सर्गराजुले जुआ जातरा है but we have been seeing and considering how there are powers working against us, invisible powers but certain and definite powers working against us trying to prevent us from reaching our destination और हम दो इस प्राइन दिनों में यही देख रहे हैं कि हम लो किस रिती से उस राज्य में ना पोंचे इस कारण से एक अदृष्ट शक्ती हमारे विरोद में रुकावट के रिती में कारे कर रही है उसी समय में एक निर्दिष्च शक्ती भी सथी बनावत उस्तान में पहुंचाने के लिए भी कारी करते है अँद रहो एक दुसरे घंचा के साथ हम तुलना करके देखेंगे जो बहुती शिग्र होने के लिए जा रहा है और एं बसन तो आमी एता घटना लगा तुलना कुरी बुली जाम जीतु ओटी हिग्रे हो बले गो यह से Now the Bible says that Jesus is going to come again धर्म शास्त्र केती है ति प्रभी येश्य मसी एक और बार जल्दी आने वाला है And he is going to come and take away not all Christians और वो जब दुबार आएगा वो सारे मसीहों को लेकर के नहीं जाएगा He is coming not to take away all Pentecostals और उसका आना सारे Pentecostal के लोग को ले जाने की निमीत भी नहीं He is coming to take away not all the members of this church, the Pentecostal mission और इस कलीसिया के सब भी सारे लोग को ले जाने की लिए भी उसका केवल मात्र इरादा नहीं But he is coming to take away those who have become just like him in character किंतो वो उन लोग को लेने के लिए आ रहा है जो यश्मसी के उसी सभाव में अपने आपको बदल देते हैं Those who have become like Jesus when he comes will suddenly be transported from this earth to go to their destination in heaven और जो भी कोई यश्मसी के उसी सभाव में अपने आपको बदल देगा एक दिन अचानक वो इस स्तान को इस दुनिया को छोड़ करके अपने लक्षिस्तान में जा पहुचेगा और ये भोती शीग्र और भोती जल्दी होने जा रहा है और इस जगत से एक ये यात्रा उसके जीवन का आखरी यात्रा होगा जगत को छोड़ करके मध्यकास में वे लोग जा मिलेंगे और ये तु हेग जात्रा हो वो हेग को मानो करें जी हो को एपिटी कोन एरी पिनी सौर को पावगोई और धरम शास्त इस बात को बता करके देती है कि एश्मसी के आगमन के बाद एक एसे विक्ती के दोरा सारा पृत्ती पे राज्य किया जाएगा जो भोती भहेंकर राज्य होगा एक क्रूर राज्य होगा और अमा धरम हास्त इस बात कोई से जिसुगिस्ट आगमन और पिसवत एपिटी भीखन एजन मानुहर सरकार हब लेगुए से जीजन भवायनंग भायवे हाखन करिभो When he comes into power, when he takes over rulership of the world, he will be a friend of every man, he will be a peacemaker, so everyone will look up to him as though he is someone great, but as days pass by, people will realize how mistaken they are, he will be a beastly in nature. He will be a man of beastly character, but it will be too late by then to take him off the throne, he will rule the world. When Jesus mentioned all these things when he was on the earth, he never mentioned any date or period when this will happen, but he gave some signs when these things will take place. Now I can spend my life on this place. many hours trying to explain what's happening in the world around us so that we might know that this is the period when Jesus is going to come and this is the period when that one world dictator is going to rule the world. और कुछ समय हम बिताएंगे जिसके दोर हम लोग जान सके कि इस जगत में क्या हो रहा है और उसके दोरह ये पता चलेगा कि ये जगत का अंत आ चुका है और एक वेक्ती राजी करने वाला एक राजा बहुती जल्दी उभरने वाला है और है जिता हमोट आहे वो टिताएंगे गौम पाम जे ए पिठी भी खौन हेखो बले गोया सार एज़न ब्यक्ती है राज्ट को बले गोया से Now, but I'm not going to spend time on that I'll just quote one or two things that are happening around in this world so that we might know that these are the days when Jesus is going to come For the, you know, when the Antichrist comes to power to rule the world He will come as a peacemaker He will come as one who can provide a beautiful solution to worldwide problems So, for the Antichrist to come to power there should first of all be a worldwide global crisis or problem We can already see this happening around in the world when America is going through an economic crisis the whole world is being affected thousands in India have lost their jobs Some people look up to America as though it's heaven on earth But do you know because of this economic depression in America many people have sold their houses because of loans they cannot pay up and they are living in their cars global problems like this are not going to decrease they are going to increase Watch out Very soon you are going to see in the papers the atmosphere or nations getting ready divided into two ready for a third world war It is then that the Antichrist will come to stop the war as a peacemaker This world is getting ready to receive the Antichrist But is the church getting ready to receive Christ? But is the church getting ready to receive Christ? Christ don't believe them There is a man come up in Florida in America recently His name is Hosein Louis He says I am Jesus And he has got thousands of followers in many countries He says my birth is the second coming of Christ And he says my birth is the second coming of Christ And there are so many people to follow him and believe him And many people are saying yes what he says is right He is God But Jesus said Before he warned before Before I truly come There will be many false prophets And false Christs They will claim I am Christ Do not believe them By their fruits you will know them And Islam Do not believe them कि वो कौन है so how do we know if this is really a Christ real Christ or a false Christ this Jesus this man in Florida who calls himself Jesus they asked him in an interview in the TV they asked him see you are getting so much of money do you give money to the poor and help them Jesus used to do that और उसने उनसे पूछा गया आपको इतना पैसा इतना अर्थ मिलता है इश्यू तो गरीबों को साहता करता था क्या आप भी वेसे करते हो तीवी इंटर्वीटर गुड़ा होल जा तुमी इमान पैसा पैसा जिस वे तो दुख्या His answer was People love me and they are giving me the money Why should I give it to others? उसने इस प्रकार जवाब दिया लोग मुझे प्रेम करते हैं और वे लोग मुझे पैसा देते हैं तो मुझे क्या जरूँथ कि मैं लोगों के अंदर ये पैसा बातू? लोग मुझे प्रेम करें तेव लोग के टुका दिसे हैं लोग के लोग मानोग बिलाइ दिम Look at the new Jesus answer लोग मुझे का जवाब न्य इसु का जवाब लोग जिसु की सब उतर Not only that के लो लितना ही नहीं के लो लोग लटवे नहीं This Jesus of Florida ये फ्लोड़ी का जिसु ये फ्लोड़ी का जिसु He was a gold chain around His neck और उसके गले में सोने का हार है तेख़ दिगे रॉन और अलोंकर आसे और उसके पास और उसके पास कुलिं ग्लास है तेख़ उसर और ठानडा को अशॉस्मा आसे he has a Rolex watch worth thousands of dollars हजरों की संक्या का हजरों की कीमत का Rolex watch या घड़ी उसके हाथ में है और उसके पास BMW कार भी है तैर उसके ब्यम डब्ली गारी हुआ से और जबी ना कभी ना कभी हमेशा उनके बीच में एक सबू या सबा होती रेती है और ये सबा कोई चर्च में नहीं परंतो कुछी बडे स्थान में होता है दारू के जगा में होता है I myself saw this Jesus put a cigarette in his mouth and asking for a lighter और मैंने अपनी आँखो से देखा है कि ये एशू अपने मूं में cigarette को रख करके lighter को पुछा He is now living with his second wife in his house और वो अपने दूसरी बीवी के साथ अभी नहीं रेता and he says I am Jesus and there are thousands to believe him and follow him and give him donations और वो कहता है कि मैं इशू हूँ अनेक लोग इस बात को विश्वास करते हैं अनुकरन करते हैं और इसको भेड़ भी देते हैं Jesus said when you see these things happening remember I am gonna come very soon इस मसीने का कि इन सारी बातों को होते वे देख लो तो जान लो कि मैं शीकर आने वाला हूँ Jesus said so Jesus said he's gonna come very soon how do we get ready to meet him and go with him when he comes remember there's a power in Egypt which says I will not let you go एक बाद याद रखिए कि मिस्तु देश में शक्ती हैं जो कहती हैं मैं तुझे जाने ना दूँगा अधा को ठामोर रखिए मिस्तु देखर होक्ती है says you to a कोई सिरा तुमा लोगा को मैं जावो ले निदिम if you turn to the book of Revelation chapter 12 जब हम लोग प्रकाशी द्वाग किये उसके बारह अध्याय को पल्टाते देखते हैं जोदि हमी पोकाखिट बाई को बारह अध्याय खुली साओ and you read the first few verses you will see a scene there और वहाँ पर यदि पहरे दो तीन वचनों को पढ़ेंगे तो वहाँ पर एक दृष्ट को देख पाएंगे ता जोदि अपनी पोठम दूई टिन्टा बोसन पोई ता अपनी दिस से रखा पावो there's a woman standing in the sky on the moon और वहाँ पर एक स्त्री को हम देखते हैं जो आकाश में दिखाई देती हैं और वो चांद के अपर खड़ी है और वो चांद के अपर खड़ी है और वो गर्ववती है और वहाँ पर हम लोग एको दृष्ट को देखते हैं कि इस तरी के सामने एक अजगर एक पुरातन लाल सर्प जिसके साथ सिर है वो इस ताक में वहाँ पर दिखाई दे रहा है कि कब ये स्त्री बच्चे को जन्वे और में कब उसे निगल जाओ और वो चांद को देखा पर एता अजगर रोए है तार हाथ ता मूर आसे डौट आता और हींग असे और ही रोखी है से के रहे है कितिया ये टीवटा गोड़ा की के सवा तो प्रखाप कोड़ी बो और प्रखाप हुआ लगले ही खाबो पारी बो और वो जो चोट्री है वो कलीसिया है और है टीवटा जोनी मॉंडलिक डरखाए और वो जो चोटा बच्चा जो इस्ती के गर्म में तयार हो रहा है ये वो जुंड है जो कलीसिया के अंदर ये शुमसी से मुलाकात करने के लिए अपने आपको तयार कर रहा है आपको पता देना चाहूंगा कि ये शुमसी की आखमन के समय में सारे मसीहीं लोग उसके साथ जा करके ना मिलेंगे सारे मसीहीं लोग वास्तरिक मसीहीं नहीं अग्ता कोत है मुई आपनाव मोनाट प्लाई जे जेसु खिस्त जेते हाई वा हको लो खिस्तियों जे टेवलों को जाबो नौरीवार लो गुष्तियों हाज़ गुष्तियों तो नह है कि में तुझे जाने ना दूंगा, ये चोटे बच्चे, ये चोटे जुन्द, तुझे तयार हो रहा है, में तुझे स्वर्गराज में जाने ना दूंगा। आप लोग इश्मस की आगमन में नहीं जाने के लिए और इसी आगमन में रह जाकरके रह जाने के लिए ये मसी विरोधी कारी करता है। There are many things that he is doing today, but I will just place before you three things in which Satan is trying to pull you and me down, so when Jesus comes, we won't go. इसे कई बाते हैं बोलने के लिए कि तुम्हे आपके सामने के वाज तीन बाते रखता हूँ, जिस तीन बातों के दौरा, शेतान हमें इश्मस की के आगमन में ना जाकर के यहीं रहने के लिए पकड़े और खीचे रखता है। बात के बातों कोथा हासे कि तौरा बिटर मोई तीन बातों के लिए खिष्टो बिटर मोई तीन बातों के लिए जिस तौरा कुरे से जिसूर अगमन अमी जाब ना इम आपके लिए पुलिठों का हम। Firstly, let us turn to 2nd Peter and read chapter 3 verses 3 and 4. और सबसे पेरे दूसरा पत्रस तीसरे अध्याय का तीन और चार वचन को पड़े। What's written here? यहाँ पर क्या लिखा है? Many people are preaching Jesus is coming soon, Jesus is coming soon. But this verse says one group of people will rise up in the last days and they'll ask Jesus is coming, you've been preaching this for so many hundred years, He's not yet come. और कुछ लोग अन्तिम दिनों में उठेंगे और इस प्रकार ठटा परियास करते वे, वे लोग इस प्रकार कहेंगे, इश्यू आ रहा है, इश्यू आ रहा है करके आप कितने दुनों से प्रचार कर रहे हो, कहाँ इश्यू, कहाँ अभी तक नहीं आया है? आप लोग तो इस प्रकार बोल रहे हो कि इश्यू आ रहा है, जल्दी आ रहा है, और आप इस प्रकार बोल के लोगो को डरा रहे हो, देखो इश्यू अभी नहीं आएगा, वो आएगा, बहुत बाद में आएगा. अपनले को इस जिसु आहिवा, जिसु आहिवा, एक ठठटा करने वाले, बहार के लोग नहीं एँ, वो हमारे जुन में से ही, मसी दल में से ही हैं. और केसे हम लोग के सकते हैं कि ये जो ठटा करने वाले बाहर के लोग नहीं है कारण की वे लोग प्रतिग्या की बाते बोल रहे हैं वो हमारे बाप दादों के बारे में बोलते हैं वो हमारे स्रिष्टी के सेवा स्रिष्टी का अंत के से होने वाला है इन सारी बातों का जो धर्मशास्त में उल्लेख है वे लोग इन सारी बातों को बोलते हैं इन सारे बात्चीतों के दोरह ये पता चलता है कि ये ठटा करने वाली लोग बाहर के नहीं, पर तु हमारे अपने ही लोग है। और जब हम लोग केते हैं कि इश्यु मसी जल्दी आ रहा है। तब लोग सिर को हिलाकर करके बोलते हैं। तो एटानलोग है कियो को जेते है जिसु आही बहुँ से बुली The verse gives the answer Those coffers are those who walk according to their own lusts और यहां पर वचन इल का सारा उत्तर देता है ये ठटा करने वाले वे लोग हैं जो अपनी अभिलाश्या के अनुसार चलते हैं They like to live as they like according to their own lusts और ये लोग चाते हैं कि जेसा वो जी ले हैं वेसा ही जीए अपनी अभिलाश्या में जीवन पिताएं And if you keep preaching Jesus is coming soon, Jesus is coming soon They'll have to change their ways, isn't it? They don't like to change their ways, so they'll just say Oh, who said Jesus is coming soon? You keep preaching, He's not going to come So, I can continue living as I like And when we say that Ishmael is coming soon, so in order to listen to them, they'll change their ways and change their ways and leave them to live a good life And they don't want to live in this case, they'll say that Ishmael is not coming now And they'll tell their lives in their life and live a good life So, He's not going to come today, He's going to come, but not soon, not this year or next year Or year after next year, maybe another 20-30 years So, have a little more fun, sin a little more, go about in the world a little more Stop coming to church a little more And when you're old, you know, about 50 years old When you've enjoyed life, then you can start coming to church And then you can say Praise Allah, Praise Allah and get ready That's a trick of the devil And then, you know, He's going to come for a while आपके जीवन की अबिलाशा में आप थे रहो लगात और करते रहो ताकि जब वो आए आपको खीश करके नीचे ही रखे It's very sad today that people who claim to be Christians, children of God are ruining the name of Christ, living according to their own lusts और अपने अभिलाशा में जीवन जीते हुए अपने अभिलाशा के अनुसरा चलते हुए अपने जीवन को बरबाद कर रहे हैं बड़े दुख के साथ मस्यों के विशे में ये कहना परता है और नीचे और अभिलाशा जी आए था कि बनी आजी खीश चो मानु भिलाशा के नीचे और जीवन तु नीजे धांको को रिया से there was once a strong line that demarcated or differentiated the church from the world but now it's all mixed up, they are all one Christians are living according to their own lusts, sinning as they like, living as they like, doing just like the people of the world and ruining the name of Christ और मसीही लोग अपने पाप के अभिलाशा में जीवन जी रहे हैं जगतिक लोग, संसारी लोग जिस पकार के पाप में जीवन जीते हैं बेसे ही जीवन जीते वे मसीही के नाम को बदनाम कर रहे हैं in one church in a foreign country a child dedication took place विडेश में एक कलीषय में शिशु समर्पन प्रातना चल रही थी विडेखोट अटा मॉंडलेट ही हुँ हमर्पनर काई जीव होई सिले और वो जो हैं एक पास्टर नहीं परन्तो एक पास्टर नहीं उसको चला रही थी the godfather came to take over to say I will bring up the child the godfather had hair only in the middle both sides were all shaved off he had ring on one ear और उसका आत्मी पिता की रूप में जो विक्ती सामने आया जिसने का कि इस बच्चे की परवरिश में करूँगा उसकी अवस्ता ऐसा था कि उसके सिर्मे केवल बीश में ही बाल थे और दोनों तरफ से वो मुंडन किया हुआ था और आत्मी डाता जी को इसले जे मोँटे हो डाव डिखल कोडियम ते और डूपाले सूली असले माज़ ते खूर मोडना सले और वो अपने आपको इस तकार का पहरवा पहन करके कलीशय में या मंडली में गया था जैसे की अभी वो फुटबॉल खेलने जा रहा हुआ और एटे हो एनो का मुझा आरो कापूर पी निया इसले जैने को आजन एटे हा फुटबॉल खेली बोले लोबो और उसकी आत्मी माता के उपर के होटो में एक रिंग था और आत्मी मा को उठोर उपरोट एता रिंग असले और देखो इस प्रकार कलीशय में हो रहा है आत्मी पिता आत्मी मा जो इस बच्चे की परवरिश करने का जिम्मा लेते हैं एसी अवस्ता में है तो इस शिशु का क्या होने जा रहा है और यह मौंडलीट है आत्मी पिता रो आत्मी माता ही पिनिज़ देह के सुआ तो डेख भाल कर वो लो ए तेनले के सुआ तो रहा हो बोस्ता की हो वो और यह कालीशय में हुआ यह तो मौंडलीट होई सिले और उस बच्चे का जो पिता है वो 14 साल का है Mother was 12 years old और उसकी मा का उमर बारा वर्ष तेर मा को और बारा वर्ष Both of them were not married और यह दोनों ने शादी नहीं किया यह दूता यह बिया कर वो अनसी ले The iniquity is abounding in the last days अन्तिम दिनों में अधर्म बढ़ेगा और अन्तिम दिनों में अधर्म बढ़ेगा People have started living like animals and they call it fun Are you allowing such lusts to overtake you in your life? Many years ago in the country of Chicago there was a huge board along a highway which had one word pasted on it और कई साल पहले चिकागो के बोद बड़े राजमार में एक बड़ा बोड था जिसमे एक शब लिखा होकर के वाँ पर रखा गया था That one word was eternity और वाँ पर जो एक शब उस बोड में लिखा था नित्यता People, members of the public started objecting saying, take away that board, it's disturbing us It makes us think of death और जो भी लोग उस राशे से गुजरते उस बोड को देखते वो सारी लोग ने आकर के शिकायत की ये नित्यता लिखावा शब्द रुपी बोड को यहां से निकाल दो क्यूंकि इसको देखने से हमारे मित्यूस मननाती है So they took the board away So if you take the board away you're not going to die, is it? If you take the board away there's going to be no eternity, is it? Even so, if you try to say Jesus is not going to come today they're just going to preach keep on preaching it's been preached so many years He's not going to come you just keep pushing it off He's going to come just like you say, is it? When you specify the date, is it? और आप जिस परकार केते हैं कि इलो तिस परकार प्रचार करेंगे इस मसी अभी नहीं आएगा इस मसी ते जल्दे नहीं आने वाला है इस परकार की बातों को बोलते वे तो क्या आप सोच ते कि इस मसी जब आएगा तो आपने जो नहीं इन को ठेराया है उसके नothा इस मसी तुपार आएगा और अपनी को एठा के जिसु खुष्ट आहे हो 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 एक जिसु खुष्थ आ ते जिसु किस्तों हो हान आएकि हम लोग पीछे ना धकेले इसके बदले में हम ये करे कि उसके आगमन में जाने के लिए अपने आपको तयार करें निज़ अभी लाग पुर्णों को भी बोले आमी जिशु आगमन्टु का आमी पीस फाले थेली बोना लाग इस मसी की आगमन में नीचे रखने के लिए या नीचे खीचे रखने के लिए एक दूसरी चलाखी का काम क्या करता है तुर्णों का आमी उठी जावों नहों बोकार ने सौइटने आरोटा साला की कोड़े तुर्णों मार्कु सुसमाचार तेरा अध्यार और उसका पैंतीस चतीस रखन को पड़े वाटीस हरोटीस परोग यहा क्या लिखा है यहाद की लिखी से यहाद की लिखी जावों नहीं जानते की सौमी कब आने वाला है और जब वो आए आपको सोता ना पाए आपनी जागी ठाक अपनी होश्चीतो होई थाको कारण兩 सामय एतुअपना आप उसन ना पाए जटा थाक है अर आपनी टुटिंह एवादीस तापग आपनी सामय थाक है तो पुट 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 स्थिट्वल्पी निट्रवर वी ताप नो रिज़ भी तक कि वे लोग सोते रहें, इस मसी जब आएगा, वे लोग ना जान पाएंगे. Jesus said, nobody knows the time when I am going to come. At the same time, those who have a close contact with Jesus in their spirit, they may not know the exact time and date, but in their spirit they will know, Jesus is coming soon, Jesus is coming soon, there will be a bell ringing within them. Jesus said, no man doesn't know when I will come. But those who have made a close contact with Jesus, in their soul, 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 and what tells us and tells us that Jesus is going to come soon, and coming soon. Jesus' story says, That's why Jesus said, when I come, I'll come suddenly without telling you. So when I come, you should be ready, so that you might be ready, be watchful, and the meaning of being watchful is, watch and pray, don't sleep. And the Messiah says, when I come, I will come, I won't know anyone. I will promise, I will promise. I will promise. I will promise. Because of that, you don't sleep. And the meaning of being watchful is that you don't sleep. And the meaning of being watchful is that you don't sleep. And the meaning of being watchful is that we live and perform. प्रातना करते रहें very very sad to know that many children of God have no time to pray these days you know we are very busy you know exams are coming and I have this job to go I have to go to this state and that state and I have this promotion and I have to meet this person and that person you know and if I get time in between I will pray मैं बोती वेस्त हो इन दिनों में ये काम वो काम परिशा का समय आ गया है मेरा प्रामोशन हो गया है मेर को वहा जाना है यहा जाना है प्रातना करने का समय ही नहीं मिलता मेरा जब समय मिलेका तुमें जरूर प्रातना करूंगा मेरा प्रातना करूंगा मेरा प्रामोशन हो इसे अब इसे जिते है मुर हम हो है मेरा पातना को रिलम we have lost our relationship with God येश्मस्री के साथ ये परमेशर के साथ का एक संपर्क हमने खो दिया when someone has to tell you go and talk to your husband or go and talk to your wife or go and talk to your parents what does it mean? it means your relationship has been severed these are not things that we are supposed to tell you these are things that are done automatically because there is a relationship so if someone tells you go talk to your husband go talk to your wife it means something is wrong अगर ये बाते बोलते हैं तो इसका अर्थ ही यह है कि निश्चे आप लोगे इस रिष्टे में कोई ना कोई धरार या कोई ना कोई दूरी आ गया है इसी कारण से कोई आपको बोल रहा है ये सारी बाते बोलने का विशे नहीं है अर्थ ही आपसे एक दूस्य के साथ बातचीत करते वे रिष्टे को बनाये रखते हैं your relationship with Jesus is not right John Wesley said every day before I go to work or do my ministry I pray one hour in the morning John Wesley in this practice he said but he also said sometimes I have extra work to do so then I pray two hours we pray when we are free when we are busy we won't pray that's our trick but look at him when he prays one hour every day when he is busy he prays two hours because he knows he needs more prayer to do more work when we are busy we don't pray this is our trick but look at that brother's wisdom when he prays one hour he prays one hour he prays two hours he prays two hours our relationship with God is only during meetings like this when we come to a meeting like this we prays the Lord hallelujah amen when the meeting is over we say bye to God that's not the way Jesus is supposed to be close to us we are supposed to be talking to him he is supposed to be talking to us not only during meeting time it should be like that in our sleeping in our waking in our walking in our talking in our eating in our drinking in our traveling in our thinking he should be there all the time he is mine I am his and this is not the same we are Gallery of God that only in your life we have the same is not the same why every time we are largely theрашni बले हम सो नउनिक लिए दा रहे हो या हम जाग रहे हो चल रहे हो या बेट रहे हो खा रहे हो या पी रहे हो कोई भी काम ठीद रहे हो परमेशाय के साथ हमारा नाता हमारा रिष्टा बनी देना चाहिए I once read about a man of God मैंने एक प्रमेश्य के भक्त को इस प्रकार लिखते वे मैंने पढ़ा When that man of God died, they took his diary और जब वो भक्त जन मर गया, तब उसके डायरी को कुछ लोगो ने लिया In his diary, every day, things that took place in his life, he was writing down और उस डायरी में, उसके दीन चरिये जीवन में, जो भी कुछ घटा था, वो सब कुछ वो लिखता था In one particular day, he wrote a confession और एक खास दिन में, उसने ये स्विकार पत्रवा पर लिखा When I read that confession, I was ashamed और जब मैंने उस स्विकार को पढ़ा, तो मैं शर्मिन्दी की महसूस की You know what was written there? Last night when I slept, God was not my last thought. I ask Him pardon. In other words, every night when he sleeps, God is in His last thoughts. He thinks of God, thinks of God and dozes off. That one particular night, he didn't think of God and he wrote it in his diary as a confession. अन्य अक्षिनों में कहा जाएं, तो हर एक रात को सोने से पहले, उसके मन में आखरी चिंता जो उत्ती हैं, वो है केवल इश्वर. और इश्वर के बारे में सोचते सोचते, इश्वर के बारे में सोचते सोचते, वो सो जाता था. किन्तु वो खास दिन में उसने आखरी चिंता इश्र के बारे में नहीं सोचा यही उसका सुईकार था compare that man's life with our life उस लिखती के जीवन को अपने जीवन के साथ थोड़ा तुलना करके देखें अपने हें भग्टी जनन लगट आमार जीवन लगट तुलना को इसाओ होग हमारे आखरी चिंता में येश्व मसी के विशे में सोच करके कितने बार हम लोग सोने के लिए गए अमार जीवन और अमार राती हें हेक सिंता तु हिसेब है जीश्व किस्टर लोगट आमी के टिया राती हुबले गलू येश्व मसी के विशे में सोच ना है इस प्रकार का सोच भी कभी हमारे अंदर नहीं आए आरंट वी तर आवी पर दूर नहीं क्या हम उस लाल अजगर को नीचे खीशने के लिए हनुमोती दे कि है रोंगा आजगो को आमा तो लोट तानिव बबकारने हानुमोती दे क्या एक बार हमारे प्रात्ना में जीवन को परमेश्व के साथ का संपर्ख जीवन को नया करे one minute shall be close our eyes how many want to renew that relationship with Jesus Jesus should not be just someone who supplies our needs the one we go to just when we need something he should be part of our family the head of our house our best friend in fact our bridegroom Jesus Christ Jesus should not be just us our need a glory God has one before all लोर बार मुरिया हो पो लगे आरो ते हो अमार बंधू हो पो लगे आरो ते हो अमार दोरा हो लगे At this point I want to make a confession इस विशे में मैं एक स्विकार करना चाहता हूँ I know how to preach about prayer प्रातना कैसे करना है इसका प्रचार करना में जाना हूँ I know how to organize prayer so that my church members can pray मैं इस बात को बली बांती जानता हूँ कि कैसे मैं प्रातना सभा को रखू जिसके चलते मेरे कलिश्या के सब भी लोग प्रातना कर सके I know how to get the church to pray और मैं ये भी जानता हूँ कि कैसे मैं मेरे कलिश्या को प्रातना करवाँ But I myself need to grow much in prayer कि मैं मुझ में प्रातना में बढ़ना है कि मैं नीजे पार्टना के बीठी हो लगी भो So I myself humble myself before these words of God इसी कारण से मैं अपने आपको भी इन सारे परमेशर के वचनों के सामने अपने आपको नम्र करता हूँ I want to join with you and pray that I might be close to Jesus मैं आपके साथ मिलकर की ये प्रातना करना चाहूँगा कि मैं हम सब इस्षो के समीप उसके नजदीक रहें The Lord should renew our prayer life हमारे प्रात्म में जीवन को हमारा पमेशर नया करना चाहिए हमारे प्रात्म में जीवन को हमारा पमेशर नया करना चाहिए Chase out that red dragon from our lives हमारे जीवन से उस लाल अजगर को भगा दो He should not stop you and me from talking to Jesus The Lord should make us all prayer warriors Let us all pray one minute Let us all open our mouths and pray Oh God have mercy on us oh Lord We are so poor in our prayer lives oh Lord We have lost our relationship with you And we want to become close to you once again oh God We as a church we want to come back to you We want to love you We want to spend time with you We want to renew our relationship with you oh Lord We want to be your bride We want to be close to you Lord We want to have a close walk with you We want to have Jesus in our sleeping In our waking In our walking In our talking Every moment of our life oh Lord Renew oh Lord Help us to take victory Let us not be deceived by that dragon oh Lord Live a careless life oh Lord Have mercy Lord Have mercy Jesus We praise you Lord That the Lord might supply needed grace Let us all praise God Praise God Praise God We praise you We praise you We praise you In that close relationship with Jesus Our spirit will be awake To tell us when he comes Another area where Satan can play with us and pull us down Another area where Satan can play with us and pull us down Let's turn to 2 Timothy chapter 3 2 Timothy Adhyayateen Dityo Timothy Adhyayateen And read the first two verses Uska pehla do vachan ko pane Potam do vachan This know also that in the last days perilous times shall come For men shall be lovers of their own selves Enough What's written here It speaks about the last days And one of the signs of the last days is Men will be lovers of their own selves People's sacrificial nature is going to reduce People are going to be selfish Or Kyag ka jeevan Logo ke and dar se ghar jayega Or ve lok swarthi ho jayenge Manohar pradha Usho ka kari jeevan to hek ho jago Kino te haluk sathho pur ho ho Jesus came With the ultimate sacrificial nature He gave his life He shed his blood for mankind And that ought to be An important characteristic of every Christian Yeshi masih Is jagat mein aya Ushtepne jeevan ko bhi Sare manoh jati ke liye Tyak sarup Balida sarup De diya Or yehi sabha Har ek masih lok indar Dikhai dena chahiye But sad to say There are so many Christians today Who are living selfish lives They are living for themselves When they go to church It's for themselves Many people when they testify When the testimony is ending They say Please pray that I and my family Should go when Jesus comes In other words If the rest of the church Is left behind Never mind Please pray that I and my family go Kuch no kaalese me Gawai Yaa sakshi Dene ke saamay Samaye me Antim bhag me Is prakaar Ketate hai Ki kripak karke Meri liye Pratna karo Or meri pariwaar Ke liye Pratna karo Ki ish masih ke Agbaan me Hame lho U'tha liye jayen केने का अर्थ या ताप पर ये है कि बाकी लोग यदी हाँ छोड़ दी जाएंगी तो भी कोई बात नहीं और किसुपान मानुखे है मॉंडली हाइखोड दिया हम यहाइखोड कोई जे अनुगो कोडी मुल काने मुल पुरेल काने पार्टना कर पे जाते यहाइखोड कोई बाकी लोग भी जाते जाबन हुआ रहे और जो लोग अपने आपको प्रेम करेंगे और जो लोग अपने जीवन की रक्षा या सुरश्चा करने के लिए सोचेंगे वही लोग अपने प्रान को खोदेंगे किंतु जो मसी के खातिर अपने प्रान की आउती देंगे जो अपने प्रान को भी खोने के लिए तयार होंगे वही बहुत ताइत का जीवन को पाएंगे और जी जोने निजो के खुब प्रेम करा तेहो जीवन तो निडिवो काने बवसाबो है जोने तो जीवन तो जाबो आग बुलाहट होती हैं तता भी इसको छोड़ने के लिए वे लोग रुकावट का कारण बनते हैं क्यों आजी कली बहुत हुमान देटा के टेलों को लोगा जाब लोग है वा जाब लोगे टेलों के नीडी है और हवार पुठवा मोई आपकोपाद नहोई जो ये बचन लिखा है कि जो अपने प्राण को बचाने की कोशिश करेगा वो खोएगा और जो अपने प्राण को मसी के लिए देगा वो पाएगा उसका अर्थ ये है जो कोई इस बाद से डर करके अपने आपको बचाए रखता है उसका नुकसान होगा परनतु जो लोग मसी के खातिर अपने आपको दे देंगे उनका लाफ होगा बसक्तों लिए जुने निजो प्रेम कोने निजो के बसाभ शस्ता कोने तेलों के हरुआ जुने जिसु किस्टोर करने दिवा तेलों के जवन के जवन के जवन तेलों के नटूं जीवन पाबू One group of Christians, they are sacrificing their lives for other people. They're giving up their lives for other people and they're lending their lives for other people while another group of Christians are selfishly holding back what is theirs. they are not going to benefit by holding back they are only going to lose a dream killo kakao kata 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 wala atada dola nisokata program the home of the koreda say belok haiwa kan na ulai say जी तो डोले निजो कर रख्खा कुरो विसे से अर जी तो डोले निजो कर रख्खा कुरो विसे से अर तायम आही हो तेहलो के बेसी दाम दिभो लागी हो Many years ago, a missionary was caught doing ministry in Orissa Orissa में एक सुसामाचा प्रचार करने के कारण पकड़ गया The people who caught him, tortured him and he was half dead They found that he was from Chennai and they stopped a lorry that was going to Chennai and put him on that lorry and said, take this man away और देखा कि ये जो सुसामाचा प्रचार के वो चिननाई का रहने वाला है इस करन से, जिस रास्ते से चिननाई के लिए जाने वाला जो वहां या ट्रक जा रहा था उसको रोक के उसमें इस वेक्ति को डाल दिया और छोड़ दिया So they took him to our church in Chennai और ये जो ट्रक चलाने वाले लोगों ने उस वेक्ति को हमारे चिननाई के चर्च में ये कलीसिया में लाकर के उस वेक्ति को छोड़ दिया So the members of the church, they cleaned up his wounds and then after a few days he recovered After he regained his health, he went to the pastor for prayer Pastor pray for me Pastor ji, मेरी लिए प्रातना कीजिये Pastor मु करने पार्टना को रोक What for? किस विशे में? Pastor I am going back to Orisa to continue my ministry मेरा सेवा को जारी रखने के लिए में वापस Orisa जा रहा हूं Look at that man and look at us Christian brother, Christian sister How much have we spent for others? We all know John 3.16 For God so loved the world that He sent His only begotten Son That whosoever believeth on Him should not perish but have everlasting life Everybody knows John 3.16 Do you know 1 John 3.16? It says just like God loved us and laid down His life for us We ought to love one another and lay down our lives for our brethren How long are we going to try to protect our own lives? कितने हत तक या कितने दिन तक हम अमारे जीवन की रक्षा करते रहेंगे? One day a meeting like this was going on एक जगा में एक दिन इस प्रकार की एक सभा चल रही थी While the pastor was conducting the meeting Suddenly two gunmen walked into the hall और जे सही pastor जी प्रचार कर रहे थे बंतुग धारी दो वेक्ती हाल के अंदर प्रवेश किया Stop preaching प्रचार कर न रोखो The pastor stopped Then they stood next to the pastor and pointed the gun at the crowd और उसके बार ये बंतुधारी लोग पास्टर जी के बंतुग में खड़े होकर के भीड की ओर निशाना लगाया All those who are on the side of the pastor go to that corner All those who are not on the side of the pastor go to that side और जो लोग पास्टर के साथ नहीं है उसके तरफ नहीं है वे लोग दूसरी तरफ हो जाएं In the full church only two people went to that side और पूरे कलिस्या में के वोग दो लोग एक तरफ हुए The rest of the whole church went to that corner और बाकी सारे कलिस्या के सब भी लोग एक तरफ हुए और बाकी गुटे कलिस्या हुए और अनफाले हुए Because they know if they go to that side they might get shot dead now by those gunmen So when the guns were appointed only two people to support the pastor After all the others went that side The two gunmen put down their guns और ये दो बंदूख धरी अपने बंदूख को नीचे किया और ये दो बंदूख धरी अपने बंदूख को नीचे किया They looked at the pastor And told the pastor Pastor This is your church And worked out और कहा पास्टर जी को देख तेवे Pastor जी ये तेरी कलिस्या देख ले और बोलके चले गए So they all put their heads in shame और वे सारी लोग शर्म निगी से अपने सुर को जुखा दिये This pastor is preaching and preaching and preaching When the gun was pointed they all went that side ये प्राश्णर जी प्रचार करते जा रहे है किंतु जब बंदूख का नोख सामने आता है वे लोग pastor जी को छोड़के चले गए How long are we going to continue to love our lives हमारे जीवन को कब तक प्यार करते रहेंगी Let us lay down our lives for Jesus Let us lay down our lives for others हम लग ये श्मसी के लिए अपना जीवन नो चावर कर दे दूसरों के लिए भी हमा बना जीवन दे दे It is a sign of the last days that people are going to be more and more selfish Are we going to be like them? अंतिम दिनों का लक्षन और चिन यही है कि लोग अधिक से अधिक स्वार्ती हो जाएंगे क्या हम भी बे सही है So keeping these things in mind इन सारी बातों को अपने मन में रखते हुई We are going to go back to the key verse What did we read in Exodus 3, 19 and 20? निर्गमर की किताब तीसरे अधिया है के 19 and 20 में हमने क्या पढ़ा God tells Moses I am going to multiply my signs and wonders and show my power in Egypt और परमेशन ने मुसर को कहा में मेरे आश्चर जी कर्म को बढ़ाऊंगा मेरे शक्ती सामद को मिस्र देशने बढ़ाऊंगा Even so, before the second coming of Christ there is going to be a multiplication of signs and wonders by Jesus in this world उसी प्रकार ये श्रमसी के दूसरे आगबन से पहले श्रमसी के द्वारा ये उसके शक्ती के द्वारा आश्चर जी काम, अद्बूत काम बहुती अधिक संक्या में होने वाली है ये घट रही है Before the Egyptians, before the Israelites left Egypt there was a short period in Egypt where God performed His signs and wonders in the same way before Jesus comes and before His people are taken up there is going to be a short period in this world where God is going to show all His power जिस प्रमेशर ने अपना सामत मिस्रियों के मद्दी में दिखाया उसी प्रकार ये श्रमसी की आगबन से पहले इस जगत पे अलप समे प्रमेशर अपना सारा शक्ती सारा सामत इस जगत पे दिखायेगा जेने कोई Israeli होकल मिस्र आख कर पा उलाया होकरते अलप हुम होगर ने इस जगत अखवाई ने थीक तेने कोई इस जगत अगबना अगटे अलप हुम होगर ने जगत लिखाबो तो सपता पेले अंतराष्टी संमिनन चिन्नाई में हमार ली था there in the 24 hour fasting prayer shed one woman died she was dead for two hours और वो बहन करीबन दो घंटे के लिए मर गई और है भॉनी जोनी प्राइड दुखंटा काने मोरी को इसले और वहां पर प्रातना लगातार चलते जा रहा है उसी तरफ दूसरे जुन के लोग तैयारी में हैं कि उसके शरीर को ले जाए उसको धोए और साफ करे पुरा हो और अठाह दुख जो पार्टना को ले जाहा है शोला है और अठाह दूसरे जुझा गरीज सवाए शोला है और जेसे ही वे लोग कार को भेजने वाले थे कि जाकर के शरीर को लेकर के आए ये बहन अपने आखे को खोला हमारा परमेश्य जो मरे ओंको चिलाया था वो आज भी जीवी थे अंतिम तिरों में इस प्रकार की और भी और भी बहुत सारी घटनाओं को हम देखेंगे आंतिम दिन में एनकोटनाओ पहुत साँतना में देखा पाम और ढर्मशास्त की अंज सार अंतिम दिनों में परमेश्य का सामत का का समय होगा करके उन लेखकिया है God is going to show who he is to the world before he comes He is going to multiply his signs and wonders in this world before he takes away his people another thing that's going to happen in these last days God told Abraham the forefather of the Israelites your seed the Israelites are going to get trapped by the Egyptians but then when they are let go when they leave Egypt they are going to go with great substance and go away this is going to happen even in Armaged in the last days when you and I go by the grace of God at the coming of Jesus Christ we are not going to go alone we are going to go with great substance what's that substance not silver not gold souls God is going to give us lacks and lacks of souls who are going to join us in the last days and they are also in the last minute going to get ready for Jesus when he comes recently an incident took place in the Philippines there was a man there who was a taxi driver there was a taxi driver he was newly saved he newly accepted Jesus God told him I am going to make you my minister my servant in your workplace so this taxi driver wondered what's my workplace my workplace is the road is God going to make me a minister in this road and the taxi driver thought that I will make you a service and my work is the road so what will I make you a service and I will make you a service and I will make you work on the road and I will make you a service every day he would stop at a bar where to have soft drinks to have cool drinks and in that bar other people would be having liquor he would have cool drinks he made friends with the manager of that bar he started telling the bar manager about Jesus the manager was listening but didn't say anything you know who the manager was he was a drunkard he was a homosexual and he had 35 prostitutes he was doing business with them this taxi driver didn't know all these things he was telling him the truth suddenly one day when this man taxi driver went to that bar the manager comes and says I want to take baptism this taxi driver was shocked how was this man asking for baptism suddenly and anyway he prayed over him and took him to a river and gave him baptism when that manager took baptism and came out of the water he told that taxi driver you know I feel something has gone out of me that old lust is not there anymore he stopped drinking he stopped his dirty habits but very soon in two or three days he ran into a problem those 35 girls started calling him one after the other and saying what's this you are not calling us for business what's happened to you so he called all the 35 girls call them what you told me so this taxi driver told those 35 girls about Jesus और ये टैक्सी चालक ने उन 35 लड़कियों को इश्मसी के बारे में बताया और ये सारों जोने हैं पोटिस जोने स्वाल एक जिसु खिस्टर बिखोय को ले ये सारे 35 लड़कियों ने इश्मसी को अपने जीवन में उद्धार करता की रूप में ग्रहन किया और ये 35 लड़कियों ने बप्तिसमा भी लिया अभी उनके पास कोई जगा नहीं की जाकर के आरादना करे और जब टैक्सी चालक को पता चला की यहाँ पर कई ने बतादना करे लोग उद्धार को प्राप्त कर रहे हैं तो उसने अपने रहने वाले स्थान को बदल करके यहाँ आ गया every day his wife used to do a ministry also हर दिन उसकी पतनी भी सेवकाई करने लगी you know what she'll do? you know what she will do? every morning she will make snacks, sweet meats, pray over it and distribute it to all the neighbors और वो हर सुभा कुछ खाने की पदार्तों को बनाती उसके पर प्रातना करती परोसियों को बांड देती one day one man came to her and said I hear that you're giving snacks to everyone freely I want to taste your food I hear it is good और एक दिन एक व्यक्ति उसके पास आकर काहा कि तू बिना मुली लोग को खाने की लिए कुछ-कुछ देती है इसकी लिए मेरको भी आपके चीज को ँखाना है इसकी लिए तो आप मुझे वो ढेंवाज वेजी जीजीए इस बहन के तरह बनाएगे इस भोजन को यह चीज को खाया, खाने के तुरंद बात, उसने मन परीवतन किया, और इस मसी को गहन किया. और ये विक्ती उस बार का प्रबंद या कि मालिक है. और ये बार का प्रबंद बार का प्रबंद या कि मालिक है. ये बार का जो मालिक था, उसने इस मसी को गहन किया. गहन करने के बाद भी वो बोला, कि अब तो मैं भी मन परीवतन किया हूँ. अब मन परीवतन करने के बाद, ये शराब की दुकान को मैं कैसे चलाओ. इस कारण से उसने शराब की दुकान को बंद कर दिया. और उसी स्तान में ये मालिक और ये प्रवंदक और ये गाड़ी चालक उसकी पत्नी ये 35 वेशिया है और भी कई सारी लोग मिल करके वहाँ प्राखना करना शुरू किये और कई आत्मालों वहाँ पर आने लगे आज के दिन बे भी फिलिपी के उस जगह में वो एक कलीशिया ह अब आज यहां पर चोटा सा एक जुंड है but take my word this is not going to be like this very soon it's going to increase no matter who tries to stop it who stands against it it's going to multiply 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 in the last days you are going to see actors prostitutes beggars madmen magicians politicians businessmen sportsmen all are going to come and worship Jesus and say Jesus Christ is Lord आप लोग बहुती शिक्र देखोगे cinema में काम करने वाले अभी नेता लोग कई दारू पिने वाले लोग वेश्य लोग पापी लोग पागल लोग वेश्य लोग इस्वसी को अपने जीन में ग्रेंड करके पमेश्य की महिमा करेंगे अपना लोग अटी हुनक ले टेखा पावजे जीन में लीक मानुँवा से बेच्सा होग भीकारी होग इस सीनमार ओवीने अगो अधिने अगो होको ले आपिन जीन किसो गहन करी वा अर्टर मोहीमा करीवग I have more to say but I am stopping with this और भी बहुत सरी बाते कहने के लिए कि तु इसके साथी में समाप करता हूँ shall we close our eyes Jesus is coming very soon things that are happening around are telling us he is coming very soon अमारे इर्द गर्द जो भी कुछ हो रही है ये सारी बात यही बोल रही है Jesus जल्दी आ रहा है but you and I have an enemy लेकिन आपको और मेरी लिए एक शत्रु है he is going to try to stop you and I from going when Jesus comes ये स्थ मसीजे भाए उसके साथ उठा लिए जाने के लिए ये शत्रु रुकावट के लिएती में दिखाए देगा he says I will not let you go but at the same time Jesus tells you I will not let you go now you may feel that Satan seems to be having a stronger pull over your life but the one who saved Israel from Egypt is going to descend in our midst with all his power do you believe that he has the power to deliver you if there is anyone who has come here newly remember Jesus loves you as you are no matter what sins you have committed he has the power to save you to deliver you come to him if you have the first time you have the power to save you if you have the power to save you then I will say one thing I will say Yeshua you love you why don't you love your love why don't you love your love Yeshua you love you this is the power of Yeshua a day is coming when every knee every angel in heaven every saint in heaven every human being in hell every demon in hell is going to bow the knee and say Jesus Christ is Lord one day is coming when everyone takes the strength of performing last day and everyone takes the strength of performing for pray and everyone takes the strength of me all the enemy takes the strength of me the devil's teacher also says Jesus Christ is Lord saying evangelical we we all our OMG brother, sister who is Lord in your life? if Jesus is Lord say it say it, let heaven hear it let the earth hear it, let hell hear it say it with your mouth, Jesus is Lord let's all open our mouths and say Jesus is Lord maybe Satan is fighting against you but Jesus is Lord Satan is fighting against you but Jesus is Lord maybe you think that he is pulling you down but Jesus is Lord let's all say it together Jesus is Lord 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 He is Lord He is Lord He is risen from the dead and He is Lord every knee shall bow every tongue confess that Jesus Christ is Lord He is Lord He is Lord He is risen from the dead and He is Lord every knee shall bow every tongue confess that Jesus Christ is Lord He is Lord He is Lord He is risen from the dead and He is Lord every knee shall bow every tongue confess that Jesus Christ is Lord He is Lord He is risen from the dead and He is Lord every knee shall bow every tongue confess that Jesus Christ is Lord एंचीार बैसे जड़ेदी गंखेड़ें रिखने फिर्दायर की इसलिए भेसे बीष़े जड़े इसलिए भी एक एक टेकार की सावा होगी ईसलिए गाया पुझाएंगी He may come and we are sleeping He may come and a meeting is going on like this He may come when you are traveling He may come when you are eating But what is our hope When Jesus comes In a moment in a twinkling of an eye We shall all disappear and be with Jesus And as we get together in heaven What shall we say And when we meet Jesus in the world What shall we say Jesus is Lord He is Lord He is risen from the dead And He is Lord Every knee shall bow Every tongue confess That Jesus Christ is Lord He is Lord He is risen from the dead And He is Lord Hallelujah Every knee shall bow Every tongue confess That Jesus Christ is Lord He is Lord He is risen from the dead And He is Lord Every knee shall bow Every tongue confess That Jesus Christ is Lord Every knee shall bow Every tongue confess That Jesus Christ is Lord He is risen from the dead Shall we all praise God I am Praise the Lord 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 All praise God With all orderly He has delivered His people Out of the hand of Egyptian The Pharaoh The King And the Lord That work Jesus has done On Calvary No power On this earth Can hold back His people The people whom the Lord Has called and chosen According to His eternal purpose As the children of Israel Came out of the land of Egypt Heading towards the land of Canaan Once upon a time We were under the clutches Of the Pharaoh The Satan The devil But the Lord Jesus Christ The Son of God He is the one Who has delivered us The Lord has been speaking to us In this way And making us to realize What the plan of God Is regarding our life So keep it in mind Even in the days to come O land of glory Which God has promised For His people The eternal kingdom Which God has promised For you and me Hallelujah Hallelujah How many of you are willing To go that way That glorifying The name of God The Lamb of God Was slain 2000 years ago He wants to change Our life like Him And He wants to change Our life like Him That Christ and Lord And Savior Redeemer And sanctify The Lord Jesus Christ And He wants to change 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 Our Lord Jesus Christ If He fully trusts in Him He is able to accomplish That glorious work in us And He will make us ready For the glorious thing Shall we all praise God For the glorious work Which God has put in our hearts Our Jesus is coming very very soon Oh it is high time Dear child of God That you and I must be alert And watchful And praying And working for the Lord The grace of God Is able to help each and everyone Grace of God The grace of God The grace of God Is able to enlighten us Every now and then The grace of God The grace of God Is able to lead The spiritual church of God God's people Step by step on victory And joy God has been able to Shall we all praise God Praise the Lord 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 Giving our body Soul and spirit And all the dear ones Whom the Lord has gathered His people In these days of the convention Shall we all praise God प्रात्मा और आश्रवाट से पहले I call our brother Felix to come forward and to give a word of thanks this is the time to give thanks for our God for all the goodnesses which God done unto us परमिष्या ने हमारे निमित जो भी कुछ भलाईयों को किया है उन सारे भलाईयों को स्वरण करके धन्यवाद देने का यहीं समय है परमिष्या आमा करने जी को लेह को लो परमिष्या को धन्यवाद दिया रहे तो हमोई so I request you all please shall we all stand up and we'll give thanks unto God इसके लिए मैं नम्र निविदन करते वे केता हूँ आओ हम सब खड़े हो जाए और परमिष्या को धन्यवाद दे ताह काने मौई नम्र निविदन को अपना लोग आख हो को लेठिया होई पिनी परमिष्या धन्यवाद दिया होग I will never will cease to praise Him My Savior, My Savior I never will cease to praise Him He has done so much for me I never will cease to praise Him My Savior, My Savior I never will cease to praise Him He has done so much for me I never will cease to praise Him My Savior, My Savior I never will cease to praise Him He has done so much for me I never will cease to praise Him My Savior, My Savior I never will cease to praise Him He has done so much for me Alleluia, Praise the Lord So as an Almighty God, Lord has undertaken our convention from the very first day onward up to this end Further, let us praise God We praise Him, Lord We praise Him, Lord We praise Him, Lord We praise Him, Lord Our God removed all the inheritance of this convention and blessed this convention more than our prayers and expectation हमारा परमेशन ने हरे एक प्रकार के रुकावट को दोर किया हमारे प्रातना से, हमारे चाहने से बढ़ करके हमारा परमेशन ने सम्मिलन के दोरान हमें आशिश की इसके लाई हम परमेशन को धनेवाद करे आमी पारमुष हुकलाू बादा बेगी नियू हमिलनो पहरा, आमी पार्टना कोई गरा, आमी अखा कोई षी में हमें एंक ऑखुल मोगई गना ड़ी हुआ। प्राइशने बारिश को रोका, आंदी तुफान को भी रोका, एक उत्तम क्लाइमेट बातावल हमें दिया, इसके लिए में प्रमिश्यक धनेवात करी। प्राइशने बातावल हमें दिया, इसके लिए में प्रमिश्यक धनेवात करी। प्राइशने बातावल हमें दिया, इसके लिए में प्रमिश्यक धनेवात करी। प्राइशने बातावल हमें दिया, इसके लिए में दिया, इसके लिए में प्रमिश्यक धनेवात करेंगे। प्राइशने बातावल हमें दिया, इसके लिए में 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 दिया, इ हमारे सोचने से बहार पमेश्य ने बहुत सारे लोगों को इस देश से पमेश्य के संभग में लेकर के आया इसके लिए आयम पमेश्य को धन्यवाद करें Lord has brought the servants of God and believers from almost all part of the northeast for the let us praise God पमेश्य ने कई सेवक और कई विश्वासियों को हमारे इस पूर उत्तर पुर्भाग के अन्य इस दानों से लेकर के आया इसके लिए पमेश्य को धन्यवाद करेंगे God brought the sender pastors from Shiloh Shilong, Demapur and Koima with sound L and use them for the letters, praise God. प्रमेशन ने भाई तेजो को भी हमारे मद्दे में लेकर आया और उसकी महिमा के लिए उन्हें इस्तेमाल किया इसके लिए यह प्रमेशन का धन्यवाद करे अभरमेशन आमार भाई दॉक maintaining अधन्हे प्रमेशन आप़ार को भी हमारे प्रमेशन आपण दॉक करें लिए अठेजो क करे अधन्हेष को भी हमारे में च्रने पिड्मेशन आपड दोफो दोफी हमारे ऑन्हें लेकर दम्रूट म्दे धन्हड़ करने ग्रमेशन अग surface classwork प्रौर्ण मिजिय को भी अनुवाद करने के लिए भी शेय्ष अनुगरर शक्ति दिया, अभी शेय्ट दिया है इसके लिए मिखिय को धने वाद करे। बुरॉद ओर मैं सरे अमर स्वेक अनुगरर निए अमर भाय भी जो घंनल से द्धना भाद इम। Praise the Lord! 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 Brother Babla and Mr. Babul Ohr help us to get this place and the staying quarters for the letters. Praise God. और भाई बाबला और बबुल होर ने रहने के लिए इस्तान के लिए हमारी मदद की और कॉटर को प्राप करने के लिए हमारी सायता किया इसके लिए भाई ये पमेश्य गुदह ने वात करी और है बाबला पाबल हरो अमरे जगात कर अधर रखर हरो खा कर अधर हो है को अधर में अपरम सर धन्व नबाद हर। प्रेसे लोग नुट बाद दिम प्रेस दोर प्रेसे लुटॉ काम के लिए रसोई में परिस्टरम किआ इसके लिए आएं पर मेश्टर को धने बाद करें प्रिस अवर्ग काई भूजन बुनाव करने को तो धले होगे जोजन मेशन पर ठंद पाद इंडवादी केटी एंटरप्राइज ने इस तंभू को खड़ा करने के लिए हमारे साहता की उनके परिवार को भी वमिश्य राशिश करने के लिए आईयम परमिश्य को धन्यवाद दे केटी एंटरप्राइज है अमारे टॉम्बूतु थीओ हमारे हो खड़ाय को अईयम परियालटू करने पार्टना को लिए परमिश्य थे लुक का अखी बाद कोड़े आपनो लुकर अरूच अरूच भॉर भीज़। आप पिर से लूट शुकर अपर अजी तरथा से लोग भी इन समयरन के दोरान हमारे साथ शांती समय दान बनाए रखे इसके लिए हम पर जबनेवाद करें पेज़ लुटूट पेज़िए लुटूटूटू अलुटूटूटू युटूटूटू घंप घंवरी विश्वाज भवन्नने हम लोग और भी इस सम्मिलन की विशे में पमिश्य को धन्यवाद करने के लिए उसके नाम को महिमा देने के लिए एक विशेश प्रात्ना सभा रखा है नम्र निवेदन हरे एक विश्वासी और सिवकों से है कि रात के दस बजे की सभा में आप लोग भागीदार हूँ हम हमारी पता ठीका ना आपको बताना चाहते हैं अपना लुका अमी कोवले भालपाम दी पेंटेकोस्तल मिशन नियर साइकल फैक्तरी साइकल फैक्तरी के समीप साइकल फैक्तरी उसरोत गोपिनात नगर काला पहार गोःती काला पहार गोःती हर बुद्वार और शनिवार के सुबे नो बजे उपास प्रातना इस सान में होता है पोटेक बुद्वार आरो होनी बारे ना आप दामार अपापकोर पातना याथ होई आपकी कोई भी समस्या क्यों ना हो, आप उस उपास प्रात्ना में हमारे पास आए, हम आपके लिए प्रात्ना करेंगे यदिया पमेश्या के वच्छन के बारे में और भी अधिक जानना चाहते हो हर बुद्भार शाम के छे बजे एक शास्त्र अधियन वहाँ पर होता है आप लग वहाँ पर आकर के बाइबल के विशे में धरम शास्त्र के विशे में सीख और जान सकते हो अपने लगे ज़िए परमसर बायकर वहाँ अपने जानी वहाँ बिसारे बिखोड भावतन होले आमार बूर बारे गदुली हमोट टाट बाइबल अधन होई हास्त्र और बिखोई आपना लगे अधिक जानकरी टाट दिया होई और यदि आप पवित्रात्मा को पाना चाहते हो और यदि चाहते हो कि आपका पाय हुआ अभिशे को आप हमेशा नया करें तो आपके लिए हर सनीवार को शाम के छे बजे एक बिशेश इंतिया सभा वहाँ पर होती है हर रविवा सुबह के नो बजे उसी इस्तान में सुबह की उपासना होती है हम ये चाहते हैं कि आप लोग इन सारी सभाओं में भागिदार हो और प्रभी श्मसी के दूसरे आगमन के लिए अपने आपको तैयार करें प्रभी श्मसी का आगमन बहुती शिग्र होगा कितने लोग इस बात को विश्वास करते हैं अपने हाथ को उचा करते वे जोर से हलिलिया कहें लेल्या, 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 प्रातना आश्री रात के बाद रिकिसी को विशेश प्रातना की आवशक है आपके लिए प्रातना की जाएगी पहुआ नार हम जी, थैज़ क ह Native Lord Eric, आनकी ऑपने में ने को पहाचना थो, तुमी आमानिशने आजन मानुरुप़ तुमी आहिला, तुमी आमानिशने चलका 아니मे, तुमी कुश्च भुक करिला, और अ अभिलाक तुमी पहल हुर किन्यी ओभिलाकर भूल नोगाई, तुमी हे घ जोस्ता आहना तुमी भिननाशयral तुमी निज करीड़ करिवा तुमी अजो कुल करिवा अरु आर फ्रोंद्य जेटो अंकरने तुमी कुल कर्या दौत्व सर्का रांर तुमी शोइतन मुर्द्वड तुमी जोई पार आतीला पहो जिशु आज आजो आमी बहुत नानु आसे जीटो आमी मोरिभोले भोय करू पहो पहुत जिए जिशु करू तुमी आमा हाहग दिभा करण तुमार बाउकर कोश्चे मुक थे जुने मले ही जीवन पव़ और जुने निजर जीवन भशाब लो ते हो मोरिभो झाली, अधान की झाली नियुक्तप आपाइध पिटेश सब्सक्राइए पीन काली कर्दै एक झाली आप हुसां तुमार हुआट नामि भुहिंग पवभभमिट जी आजी आजी सू। सोई टाने जीमान साला किन न करो कियो। तुमार उपरोट कुनु हक्तिना इह पिधीपीत। और हे हे तुमी तीन दिन दो पश ठीयो हला पवभभमिट जी आजी आजी। आहिशे तुमार बाइकतो हुनी तुमार भाइकतो हुनी तेह प्योट नो हो ब्योट नो करें सब्सक्राइब माप खुजी जाम, ख्यामा खुजी जाम, आमी शिकाय कोरी जाम, जने के भग्त जोने, शिकाय कोरी जाम, हेख सिंथा हुआर अगोटे मोई, जिसु नाम लब नुवारिलू, बहुत पुम्ते जिये शुचु, तुम्हा अखिवाद कोरिबा, जै आमार तुपनी प्रा उठी जिसु तुमार नाम लब, आमी काम कोरी ठागोटे, खाउटे, हुटे तुमार नाम लब, आमी हुआर हेख मुटत तुपनी जुआर अगोटे तुमार नाम लब जाते, और हमार विश्चाह से, तुमार नाम जोडी मरू, आमी जी, करन, लेजर जी मोरी गोई सिले, लेजर जानु आमी जीएवन हेता आशे, कारन्ल अधीन जरी आमी मूरेवोय लागे, क्यों आमी जीसुद महए नहीं, कि सप हो था मैं आपा बंफेव 2022 कूरू, आमी जीसुद आमेरे आमी हकोले नीज़ जीबन्टो ठमके करेड़ हुप। आर अमी जिशुत आमार जोई है से कार्ण जिशुत जोई पले गुटिके मूर परठना निवेदर न परमेस्तर तुमी जी होकल लुकी हुनिले तुमी होकल के तुमी पुमी स्परको किरियुआ तेलुके जाते सख़ धान न उर सालना न चाय आर कारण तुमार ची निदर्खना आशे पविट्व टेस दिला हकोलू पविट्व ड्रेजार डराजें धुआ हवो पविट्व हुशी होई तुमार लोग तेनलुके एके लोगे बाग कोरियो पारिवो तेने तुमी मनस्थ दिवा और कुने जे निजो के गोरण नकरे में बाग कोरीयो पारिवो तुमी जे लोगे खने निजो कोई उखने लोगे गोराजे निजो कोई आवा विट्व तेनलुके जावा तुमी आघर डराजी जावा, और हमार छोविट्व होई कि एक स्ष मुट्व टेन जाब कोई वहता है ख़ले जावा, और कि दुमार पा कोईिस्ट आगेए युदु आगेए मनुस स्ट्री करूपुします परमे सब्गर आचते खालेंगे झाले नामे खेले जीस्टप श्रत करोएपी कोई नहीं। थ्युदु अमनु आगे में समय सो कॉछू पनो्य। आपको जो क्यों से शिटकोशार और साथ मुर्दवां आपकोम्हित फितन पर्भ मेधी क्विक धंदगें अपकोमाई जुट्टि शारन्स भन्यमाट क्यों अपर फितना क्यों सते हे शक्यर में। आपने बादिसू जियोकर नतुन आत्मान ले धन्या बादिसू अमी होको लुका तुमार सो सौरनर पुनिबाद करी मय पुमिन दो जी सुना पार्टना करी Gracious Lord, we thank Thee and praise Thee with the grateful Lord. From the first day onwards, Lord, till this moment, we have taken control of every part of our convention, small and the great Lord, we praise Thee and thank Thee. O Lord, when we think of all the goodness, the greatness of God, and the healing and the deliverance and the law of mighty anointing which You have given to Thy people in these days, O God, we praise Thee and thank Thee. What shall we render unto Thee for all the good things? As the psalmist says, O Lord, we have nothing to boast. One leader, take the cup of salvation and glorify Thy holy name. You have given this great privilege for us. Therefore, in the name of the Lord Jesus Christ, for which we are bound to give thanks unto Thy holy name, we praise Thee. Keep all the dear ones under the perfect care, till we meet each other. Thy coming is very near. Help us all to remain only as You, as we read from the word of God, as You desire from us, Lord, from each one of us. Help us all to meet Thee on the day. We give all glory and honor to Thee. In Jesus' precious name we ask it all. Amen. Now may the grace of the Lord Jesus Christ, and the love of God, and the sweet fellowship of the Holy Spirit, rest and abide now and till, and all the dear ones who are gathered here, till Jesus comes in glory. Amen. Alleluya. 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 Praise the Lord. May God bless you all. There is one prayer, you can come for it. Some brothers also can do one prayer, sing a song. Sing a song. Sing a song. Gawna either is made. Chant singing, part either other dekhtha hai. Kitne par bolna hai. Aaj vi doon dais tuomko Tum chipe ohe o ka ha. आज भी डून्द दाईश तुम को, तुम चिपे बोई हो कहा सामने आओ, मन पिराओ, सामने आओ, मन पिराओ स्वर्ग राजन पे दाखिर हो जाओ आज भी डून्द दाईश तुम को, तुम चिपे बोई हो कहा आज भी डून्द दाईश तुम को